हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे कि apaar id आप कैसे genrate करेंगे, जिसको हम abc id भी वही कहते हैं। तो abc id जो आपकी है apaar id, इसे आप कैसे genrate कर पाएंगे, स्टेप बाय स्टेप जानने वाले हैं। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, संपूर्ण जानकारी आप लोगों को मिलेंगी। जैसा कि apaar id को आज कंपलसरी कर दिया गया, कोई हम फॉर्म भरते हैं तो उसमें apaar id, abc id जो आपकी है जरूर उसमें आपको फिल करना होता है। जैसे कि अगर हम ट्रिपल सी का फॉर्म भरते हैं तो यहाँ पर देखेंगे नया जो है कॉलम जोड़ दिया गया है कि apaar id। इस आईडी का नंबर जब तक आप इसमें नहीं भरेंगे तब तक आपको फॉर्म सबमिट नहीं होगा। इसको कंपलसरी कर दिया गया है। यहाँ पर आप देखेंगे इसमें जो है ये कंपलसरी कर दिया गया है, रेड स्टार यहाँ पर दे दिया गया है। इसे आपको भरना बहुत ही कंपलसरी नहीं, इसके बगैर आप फॉर्म नहीं सबमिट कर पाएंगे। ये तमाम सारे ऐसे फॉर्म है जहां पर आपसे abc id मांगा जा रहा है। तो इसे आप लोग कैसे genrate करेंगे, स्टेप बाय स्टेप जानने वाले हैं। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, कैसे आप genrate कर पाएंगे। सबसे पहले आपको जाना है digilocker खोलना है। digilocker जब आप वेबसाइट को खोलेंगे, यहीं पर देखेंगे लिखा हुआ है कि abc id academic bank of credit। इस पर जैसे हम क्लिक करते हैं, लिखा ज्वाइन नाउ। इस पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करते हैं यहाँ कह रहा है कि sign in, sign up. Sign in उन सभी छात्र छात्राओं को करना है जिनके digilocker पर अकाउंट हैं। अगर आपका अकाउंट digilocker पर नहीं है तो आपको यहाँ साइन अप करना पड़ेगा। जैसे आप साइन अप पर क्लिक करेंगे तो साइन अप पर क्लिक करने से आपको यहाँ कुछ डिटेल्स भरनी है, जैसे कि आपको अपना यहाँ पर नाम भरना है, डेट ऑफ बर्थ भरना है, जेंडर भरना है, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और ये 6 डिजिट पिन यहाँ पर आपको भरना है और सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट पर क्लिक करते ही आप देखेंगे कि आपसे आधार कार्ड जो है यहाँ पर मांगा जाएगा। आपको अपना आधार कार्ड नंबर भरना है और उसके बाद में जो है आपके मोबाइल जो रजिस्टर्ड है आधार पर, उस पर एक ओटीपी जाएगा। यहाँ देखेंगे ओटीपी यहाँ पर गया है। ओटीपी भरने के बाद में आपको सबमिट करना है। फिर यहाँ से हमें सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे हम सबमिट पर क्लिक करते हैं तो ये मांग रहा है आधार नंबर, वेरीफाई आधार। तो यहाँ से अपना आधार आपको भरना है और उसके बाद में आपको यहाँ से नेक्स्ट करना है। अब यहाँ से हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पर क्लिक करते ही ओटीपी फिर से आपके मोबाइल पर जाएगा, जो आपके मोबाइल नंबर पे यहाँ पर जो रजिस्टर्ड आधार में, वहाँ एक ओटीपी आपको देखने को मिलेगा। इस ओटीपी को आपको यहाँ पर भरना है और ओटीपी भरने के बाद में आपको फिर से नेक्स्ट करना है। यहाँ पर सबमिट दिया गया है, सबमिट पर क्लिक करते हैं। सबमिट पर क्लिक करते ही इसे बता रहा है कि अकाउंट्स ऑलरेडी एग्जिस्ट्स, हमारा अकाउंट पहले से बना है। अगर आपका नहीं बना होगा तो ओपन हो जाएगा, आपसे सिक्योरिटी पिन मांगेगा, उसे पिन आपको देना और genrate कर लेना है। फिर करना है हमें लॉगिन। यहाँ से हम साइन इन करते हैं। साइन करने के लिए आपसे तीन ऑप्शन यहाँ मांगेगा। मोबाइल नंबर से भी कर सकते हैं, यूज़र नेम आपको यहाँ पर एक मिलेगा और आधार नंबर। इनमें से आप किसी एक से लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के लिए आपको यहाँ आधार नंबर देना है।
जैसे हम नेक्स्ट करते हैं, इसका एक अगला स्टेप खुल करके आता है। यहाँ ओटीपी जाएगा आपके मोबाइल पर फिर से, उस ओटीपी को आप यहाँ फिल करेंगे और फिर हम सबमिट पर क्लिक करेंगे। सबमिट पर क्लिक करते ही आप देखेंगे कि अकाउंट जो होगा लॉगिन हो जाएगा। सबमिट करने के बाद में जो आपने सिक्योरिटी पिन बनाया है उसे आपको यहाँ पर भरना होगा। उस सिक्योरिटी पिन को आप भरेंगे और फिर सबमिट पर क्लिक करेंगे। जब सबमिट पर हम क्लिक करते हैं तो हमारा अकाउंट जो होगा digilocker का लॉगिन हो जाएगा। abc id आप किस प्रकार से बन करके आएगी, यहाँ देखेंगे लिखा रहता है कि academic bank of credits, ministry of education, government of India, आपका नाम रहेगा, डेट ऑफ बर्थ और apaar id. Apaar id यहाँ पर नंबर आपका दिया रहेगा। इस तरीके से आपका apaar id generate होगा। जैसे हमारा अकाउंट यहाँ पर जो है लॉगिन हो जाता है, फिर यहाँ देखेंगे लिखा हुआ है एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट्स, पे ज्वाइन पे क्लिक करते हैं। अब ज्वाइन पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपकी डिटेल्स यहाँ पर शो कर जाएंगे, नाम, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर। यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना आइडेंटिटी टाइप। आइडेंटिटी टाइप में अगर रोल नंबर आपका है, किसी पहले से आप कोई एजुकेशन क्वालिफाई कर चुके हैं तो रोल नंबर सेलेक्ट करेंगे, registration number, enrolment number, new admission है तो न्यू पे क्लिक करें, इसमें से कोई नहीं तो आपको नन करना है, या नन करने के बाद ओके कर देना है। फिर यहाँ से गेट डॉक्यूमेंट्स पे आपको क्लिक करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो थोड़ी देर बाद जो है ये जनरेट होकर के आएगा। यहाँ से देखेंगे डाउनलोड करने के लिए भी बताया लगेगा। अब यहाँ पर जो है ऊपर लिख करके आ गया apaar id, academic bank of credits. इस पर जैसे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ से जो हमारा apaar id है ये जनरेट हो गया है और हम यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। इस तरीके से आप देख पाएंगे कि आपका जो apaar id है वो जनरेट हो चुका है और यहाँ से इसे आप डाउनलोड कर लेंगे। यहाँ डाउनलोड सिंबल बजा के इसे डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट करना चाहें तो प्रिंट कर सकते हैं। इस तरीके से आप लोग स्टेप बाय स्टेप अपना apaar id को जनरेट कर सकते हैं। इसके लिए आपके पास मोबाइल नंबर और आधार दो चीज़ें कंपलसरी हैं। आधार कार्ड में मोबाइल नंबर का लिंक होना कंपलसरी है, उसके बगैर आपको ओटीपी नहीं रिसीव होगा और फिर आप लोग अपना जो है apaar id आसानी से जनरेट कर पाएंगे। ये थी सूचनाएं। अगर आपकी कोई राय हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।